बैट जाईए आप प्लीज बैट जाईए पूलिस के सारे मित्र भी जरा साइड पर हो जाए भई वो बैट जाएंगे आप चिंता मत करो आप बैट जाओ कोई खड़ा होकर फोटो नहीं लेगा बैट जाईए बैट जाओ भाई और यहां पर जो बैटे हैं वो भी सेट करकर बैट जाई जरा प्लीज बैट जाईए भाई दिल्ली से मैं कारेकरताओं को मिलने आया हूँ आप फोटो लेकर बैट जाईए पीटे दो लोग खड़े बैट जाई प्लीज बाद में ही मैं सुरू करूंगा बैट जी बैट जाईए अप फोटो हो गई अप बैट जाओ भाई बोलो भारत मता की बारत मता की मंच उपर उपस्तेत बारत ये जनता पार्टी तेलंगाना के प्रदेश अध्यस श्रीमान किसन डेट दी जी बाई या तुम सेट करकर बैट जाओ में यही खड़े रहने वाला हूं ओ लाइन वाले सोट वाले भाई बैट जाओ ज़र अप लीज बात कारे करदा भी सांती रखे अब डॉक्टर के लक्षमन जी श्री इटेला राजेंदर जी श्री प्रभाकर जी डॉक्टर कसम वेंकटरेश वर्लू जी श्री चंद्रसेकर जी महेश्वर रेडी जी श्री बीबी पाटिल जी श्री प्रकास बाबू जी श्री भरत रेडी जी दिल्ली से इस सम्मेलन के लिए वाये हुए श्रीमान अमित मालविय जी और आज तेलंगाना युनीट के मेरे साइबर युद्धा भाई और बेनो आप सभी को नोचता हूँ मित्रो आज मैं जब यहाँ आया हूँ तब बागिलक्ष्मी मा को प्रणाम करकर मेरी बाद की शुरुआत करना चाहता हूँ मैं यहाँ आया हूँ तब बद्राचलम राममंदीर को भी प्रणाम करकर मेरी बाद की शुरुआत करना चाहता हूँ मित्रो आप सभी लोग बैया प्लीज बैट जाएए आप सुनते नहीं है क्या पिछे बैट जाओ जड़ा सेटल करकर बैट जाओ बैंजी बैट जाएए आप प्लीज मित्रो आप सभी जानते हैं अब कारेकरदा भी सांती रखे मैं बिठा रहा हूँ ना आप मत बुलिए कोई नहीं बोलेगा बैट कारेकरदा ना बोले बैट जाएंगे वो फोटो लेकर क्यों चिंता कर रहे हो मित्रो आप सभी जानते हैं कि आने वाले कुछ ही दिन में लोग सबाचुनाव की घोचना होने वाली है और अप्रेल और में में हमारा ये महान देश इसके मत बाता आने वाले पांच साल तक इस देश का सासन किस पार्टी के साथ होगा किस व्यक्ति के पास होगा इसका नेड़ाई करने वाले हैं फैसला करने वाले हैं और वो जो फैसला करने वाले हैं उसमें आप सभी का बहुत महत्वपूर्ण रोल है बहुत महत्वपूर्ण योगडान रहने वाला है इस जमाने के चुनाव में जितना महत्व गर-गर गुमकर प्रचार करने वाले कार्यकरता का है इतना ही महत्वार सोस्यल मीडिया के माध्यम से घर-घर संदेश पहुचाने वाले कार्यकरता मित्रो देश की जन्टा ने एक प्रकार से तै कर लिया है मैं करीब-करीब देश के सभी राज्यों से होकर यहां आया हूँ जिस जिस कौने में गया जिस जिस हिस्से में गया जिस मत छेत्र के अंदर गया हर जगे देश की जन्ता नरेंद्र मोदी जी को तीसरी बार प्रदान मंत्री बनाना था युवाओ के बीच में जाते हैं मोदी मोदी के नारे लगते हैं महिलाओं के बीच में जाते हैं, मोदी मोदी के नारे लगते हैं, घरीबों के बीच में जाते हैं, मोदी मोदी के नारे लगते हैं, किसानों के बीच में जाते हैं, मोदी मोदी के नारे लगते हैं, ग्यारवे नंबर से पाँचवे नंबर की अर्थवे वस्ता भारत बन गया है और मैं आपको मोदी गैरेंटी बताने आया हूँ मोदी जी का गैरेंटी है तीसरी बार मोदी जी को प्रदान मंत्री बनाओ दुनिया में तीसरे नंबर का इकोनॉमी हम बन जाएंगे मोदी जी ने सबसे तेज बरती हुई एकोनॉमी देने का काम किया है और मोदी जी ने 60 करोड गरीबों को गरीबी का पूरा दुख बोगने वाले लोगों को जीवन स्तर को उठाने का काम किया है आज भारत स्मार्ट डेटा कंजम्शन में दुनिया में नमबर वन है, भिन्टेक में नमबर वन है, मोबाइल मैनुफेक्चन में नमबर दो है, तीसरा बड़ा एवियेशन मार्केट है, तीसरा बड़ा ओटो मार्केट है और चंद्रमा के दक्षीन धुरू पर पहुंचने वाला भारत पहला देश है में यह गवरो मोदी जी ने दिया है मोदी जी के दस साल सारे वादों के समापती के दस साल है मैं आपको बताना चाहता हूँ मैं पार्टी का अध्यस्ता 2019 में हम मैनिफेश्टों रिलीस कर रहे थे संकल पत्र गोसीच कर रहे थे उसवद पत्रकार पूस्ते थे पहला पेज तो ऐसा है जो कभी भी पूरा नहीं होगा मैं भी निरुत्तर था पहले पेज में क्या था क्या था हमारे संकल पत्र के पहले पेज में पहले पेज में था अयोध्या में भव्य राम मंदीर हम बनाएंगे पांच सो साल से पूरे देश के सभी स्रगडालू चाहते थे कि अयोध्या में भव्य राम मंदीर हो और रामलला सनमान के साथ अपने मंदीर के अंदर विराजमान हो एक कॉंग्रेस पार्टी एक कॉंग्रेस पार्टी सत्तर साल जट राम मंदीर के मुद्दे को अटकाती रही बटकाती रही लटकाती रही अरे आपने तो बनाया नहीं मंदीर मोधी जी ने बनाया प्राण प्रतिष्टा थी आपको निमंत्रन दिया आप उपस्थीत भी नहीं रहे वोट बेंक की लालत से आपने राम जन्वुमी के प्राण प्रतिष्टा का बहिस्कार किया मित्रों दूसरा वादा क्या था कस्वीर से हम धारा 370 को समाप्ट कर देंगे आज मैं कहना चाहता हूं सत्र सत्र साल से कॉंग्रेस पार्टिये धारा 370 को लेकर चलती थी नरेंद्र मोधी जिने 5 अगस्त 2019 को धारा 370 को एक जटके में समाप्ट कर दे युवा मित्रों मुझे बताओ एक अस्वीर जो हे हमारा है या नहीं है एरे जोड़ से बोलो है या नहीं है दारा 370 हटनी चाहिए थी या नहीं हटनी चाहिए थी एक कॉंग्रेस पार्टी तुरूष्टी करण की रादनिति के करण दारा 370 हटाती नहीं थी मोदी जी ने एक जटके में धारा 370 को समाव कर दिया हमने तीसरा वादा किया था त्रिपल तलाग को हम समाव कर देंगे किसी की हिम्मत नहीं थे लाखों करोडों मुसलिम माताओं बहनों के साथ अन्याय होता था मुसलिम की बात करने वाले माइनोरिटी की बात करने वाले मुसलिम माताओं की आवाद नहीं सुनते थे मोदी जी ने क्रिपल तलाग को समाव कर दिया और देश में सभी को अधिकार मिला मोदी जी ने कहा था कि हम महिलाओं को 33% आरक्षन देंगे कॉंग्रेस पार्टी सालों तक सक्ता पर रही परंटु उनको 33% आरक्षन रिजर्वेशन नहीं मिला मोदी जी ने विदान सबाव और लोग सबाव में मातरु सक्ति को 33% रिजर्वेशन देकर मातरु सक्ति का सनमान करने का काम और अभी अभी कल ही हमने कहा था हम हमने कहा था हम CAA लाएंगे कॉंग्रेस पार्टी CAA का विरोज कर दी थी आजादी के वक्ष से कॉंग्रेस पार्टी और हमारे समविदान निर्माताओं का वादा था कि बंगला देश, अभगानिस्तान और पाकिस्तान से जो सरनार्थी आएंगे जो वहाँ की प्रताजना जेल कर आएंगे उसको हम नागरिकता देंगे मगर दुरुष्टी करण की वाट बैंक की राजनिती के कारण कॉंग्रेस पार्टी इसका विरोज करती थी लाखो करोडों लोग पाकिस्तान से और बंगला देश से अपना धर्म बचाने के लिए अपना सन्मान बचाने के लिए इस देश में आये उनको नागरिकता नहीं मिलती थी अपने ही देश में वो नागरिकता के बग्र अपमानित होते थे नरेंद्र मोदी जी ने हिंदू बहुत जैन इस सारे सीख इस सारे लोगों को नागरिक्ता दे कर उनका सनमान करने का काम नरेंद्र मोदी जी ने किया है भाई और बेनों हमने इस सरनार्थियों को सनमान जनक जीवन देने का काम किया है उनकी संस्कृति उनकी भासा उनका धर्म उनके परिवार की महिलाओं का सनमान उसका रक्षा करने का काम किया है और आज से कल से कल से इस देश में आया हुआ हरेक सरनार्थी मेरे और आपके चितना ही अधिकारी है इस देश पर ये अधिकार हमने इनको दिया चाहिए कॉंग्रेस ने इसका भी विरोध किया मित्रों दस साल में हमने कई सारे रिफॉर्म किये हैं और मैं आज आपको बताना चाहता हूँ दस साल पहले में जब यूपी का इंचार था 2014 में सोचियल मीडिया की ही मीट इतनी बड़ी तो उस वक्त होती नहीं थी आगरे में छोटा सा हॉल था 300 सोचियल मीडिया वोलेंटियर से सारे लोग कहते थे हमारे लिए फॉन बड़ा महगा पड़ता है और डेटा का रेट भी बहुत ज्यादा है इसलिए हम सोचियल मीडिया पर ज्यादा काम नहीं कर सकते आज मैं आप सभी मेरे साइबर युद्धाओं को कहना चाता हूँ आपके हाथ में आज मेकिन इंडिया का फॉन है और सबसे सस्ते डाटा के साथ आप इंडिया की सक्से स्टोरी को दुनिया भर में पहुचा रहे हो यह डिजिटल क्रांटी नरेंद्र मोधी जी ने लाई है मित्रो आज तेलंगाना की जनता ने फैसला एक प्रकार से तीन पार्टियों के सामने भाजपा का चुनाव है कॉंग्रेस पार्टी, टी आरेस और मजलिस मगर मैं कहता हूँ ए तीनों पार्टियों का एजंडा एक ही ही मेरी बात जान से सुनना तीन पार्टियों के सामने तेलंगाना की जनता को भारतिय जनता पार्टी को और मोदी जी को चुनना है एक कॉंग्रेस पार्टी, दो टी आरेस, तीसरा मजलिस परंटु पार्टी कहने को तीन है मगर एजंडा एक ही है, एक कॉंग्रेस और टी आरेस मजलिस के एजंडे पर चलते है, मजलिस का एजंडा लागू करता है मुझे भाई और बेनों बताओ, हैजराबाद सापना दिन मनाना चाहिए या नहीं मनाना चाहिए जोर से बोलिये मनाना चाहिए या नहीं मनाना चाहिए ये मुस्लिम रिजर्वेशन हटना चाहिए या नहीं हटना चाहिए जोर से बोलो हटना चाहिए या नहीं हटना चाहिए क्या कॉंग्रेस हटा सकती है टियारेस हटा सकती है मजली जटाना चाहती है ये तीनो एक दूसरे के चट्टे बट्टे है ये तीनो पार्टिया एक है सिर्फ एजंडे में नई सिर्फ एज़न्डे में नहीं तीनो पार्टीया परिवारवादी पार्टीया है कॉंग्रेस पार्टी चार पिडी से जवालाल नेरू इंदिरा गांधी राजीव गांधी सोनिया गांधी और राहूल गांधी यहाँ KCR और KTR आ रहे हैं और यहां पर भी मदलीस में भी चार तो आ गये हैं न जाने कितने आएंगे Georges On आपने में सारी वारोदी पार्टिया और टिलंगाना का भलान नहीं कर सकती एक ही एक पर सब्रस्टाकर कारणी प्रस्ठक्रृत बें वाने वाली प्रस्ट्त Grü Strauch भाई और बेनो, अभी यहाँ पर कॉंग्रेस की सरकार है, मैं कॉंग्रेस के मुख्यमंत्री को कहने आया हूँ, भाईया जरा आपकी पार्टी के गुटाले को मैं लिस्ट देता हूँ, तुम जरा तेलंगाना की जनता को जवाब देना, कॉंग्रेस पार्टी ने कॉल ब्लोक का गोटाला किया, कॉमन वॉल्प का किया, टू जी का किया, साहरदाज चिटफन का किया, हीमा चलकी सेविक की विक्री का किया, आई एन एक्स मीडिया का किया, एर सेल का किया, लैंड फॉर्ट जॉब का गोल का ला हुआ, जमू कस्मिर क का घोटाला हुआ और वेस्टलेंड का हुआ सबमरीन का घोटाला हुआ बॉफोर्द घोटाला हुआ मारूती घोटाला हुआ घोटाले की लिष्ट इतनी लंबी है एक कॉंग्रेस पार्टी ने 12 लाक करोड के घपले गुटा ले और प्रस्टाचार किया है और टी आरेस टी आरेस ने भी तेल्गू प्राइड के नाम से सद्दा पर आए और लाखो करोर रुपिये का प्रस्टाचार किया मैं इनकी प्रस्टाचार की लीस्ट मेरे पास है मगर मैं बताना नहीं चाहता ये दोनों पार्टियां ब्रस्टाचारी पार्टियां है मित्रो ये तेलंगाना का भला नहीं कर सकते ये दोनों पार्टियां ब्रस्टाचारी पार्टियां है और ये दो तीनों पार्टियां तेलंगाना को विक्सित तेलंगाना नहीं बना सकती ये तीनों पार्टियां का एजंडा लग है परिवार वाद के साथ अपने परिवार का भला करना मुझे बताओ जो अपने बेटों बेटी के लिए राजनीटी में है वो तेलंगाना का भला कर सकते है क्या जोर से बोलो कर सकते है क्या तेलंगाना का भला केवल और केवल नरेंद्र मोदी के नेत्रुतों में भार्टिया जन्ता पार्टी कर सकते है बाई और बेनो मोदी जी देश के सर्व से घरीब गर्मिक चाय बेचने वाले के बेटे के रुप में जन्म लेकर अज़ दुनिया के सबसे लोग प्रियनेता बने हैं मोडी। 23 साल से, 23 साल से मैं बरोबर देख रहा हूँ, ये व्यक्ति ने एट भी छुटी नहीं ली है। 23 साल से ये व्यक्ति गरीबों के कल्यान का काम करा है। और 23 साल से ये व्यक्ति CM भी रहा, PM भी रहा, उसके जीवन पर कोई उंगली नहीं उठा सकता, ब्रस्टाचार का एक भी आरोफ नहीं। जिनोंने अपना पूरा जीवन देश के घरीबों के विकास के लिए समर्पित किया, जिनोंने पूरा जीवन एक चन का भी विराम करे बगर भारत माता की सेवा में लगाया, एक और वो है और एक और रहूर बाबा है। हर तीन महिने में 45 दिन की चुट्टी मनाना है। मोदी जी ने कहा भी चुट्टी सभी लोग भारत में मनाएं, मगरे कहां मनाते हैं, इतली मनाते हैं, रोम बनाते हैं, इंगलेंड जाते हैं, अमरीका जाते हैं, उनको जड़ा घरमी लगती हैं। भाईों और बेनों, यह जमात कभी भारत का भला नहीं कर सकती, यह जमात कभी तिलंगाना का भला नहीं कर सकती। और मैं आज यहां आया हूँ तब तिलंगाना के मुख्यमंत्री को पूछने आया हूँ, आप जरा बताईए, दस साल आपकी सरकार थी, दस साल में आपने तिलंगाना के लिए कितना खर्च किया। मित्रो, दस साल में संयूक्त अंडरपदेश के लिए सुन्या मनमोहन सरकार ने दो लाग करोड उपे का खर्च किया था। कितना खर्च किया था? जोर से वोलो कितना? मोधी जी ने अकेले तेलंगाना के लिए दो लाग बयालीस अजार करोड का खर्च किया है। एक लगबग लगबग चार लाग करोड से जाड़ा रोड, एरपोर्ट, पेट्रोल की लाइने और कई सारे इन्स्टिट्यूट देने का काम नरेंद्र मोधी जी ने किया है और तिलंगाना का विकास करने का काम है। मित्रो इनके पास पास्ट परफॉमंस भी नहीं है, इनके पास ट्रेक रेकोर्ड नहीं है, इनको पुत्ते हैं कि सतर साल में क्या हुआ, क्यूं साट करोड लोग बैंक एकाउंट के बगर थे, जवाब नहीं है। इनको पुत्ते हैं 13 करोड मैलाएं क्यूं गैस का सिलिंडर नहीं मिला था, उनके पास जवाब नहीं है। इनको पुत्ते हैं 14 करोड घरों में सोचाले क्यूं नहीं था, इनके पास जवाब नहीं है। इनको पुत्ते हैं 14 करोड घरों में जल से नल से जल पीने का पानी क्यूं नहीं था, जवाब नहीं देते हैं। इनको पुत्ते साथ करोड लोगों को मुफ्त अनाज क्यों नहीं मिलता था जवाब नहीं है पर मोदी जी ने दस साल में सारे जवाब दे दिया आज साथ करोड लोगों को बैंक अकाउंट दिया तेरा करोड लोगों को गैस का सिलिंडर दिया चौदा करोड लोगों को नल से जल दिया तीन करोड लोगों को घर दिया और साथ करोड लोगों को प्रती मा प्रती व्यक्ति अनाज फ्री अपकोष देकर पांच लाग तक का पूरा स्वास्त का खर्चा मोदी जी ने फ्रीक है आपने देखा होगा राहुल बाबा कॉरोना में भी मजाक उडाते थे कॉरोना में कहते थे कि ये तो मोदी वैक्सिन है इसको मत चुओ मगर मोदी जी ने अपिल की पूरी देश ने वैक्सिन ली और आद देश कॉरोना से सुरक्सित बाहर आ गया मित्रो ये मोदी जी ने पूरे देश को सुरक्सित कने का थे सिर्फ कोरणा से सुरक्षित नहीं किया पाकिस्तान थे आए दिन जब सोनिया मनमहन की सरकार थी पाकिस्तान से आलिया मालिया जमालिया घुजदाते थे और बम दमाके करते थे और मनमहन सिंग कुछ नहीं बोलते थे कुछ नहीं बोलते थी, उन्होंने उरी और पुल्वामा में किया, इनको मालूम पड़ा कि क्या होने वाला है, वो भूल गए कि अब मन मोहन सिंग प्रदान मंत्री नहीं है, नरेंद्र मोधी प्रदान मंत्री नहीं है, दसी दिन के अंदर सर्जिकल स्ट्राइक और एस्ट्र में घुषकर आतंकवादियों का सफाया करने का काम नरेंद्र मोधी नहीं है, नरेंद्र मोधी नहीं हमारी देश की सिमाओं को सुरक्सित करने का काम किया है, आतंकवाद और नक्सलवाद को समाप्त करने का काम नरेंद्र मोधी नहीं है, दस साल के अंदर मोधी ने एक नी दालने का काम किया है जैसा मैंने कहा इनके पास इनका कोई record नहीं है इनके पास भविश्यका एजन्डा भी नहीं है हमारे पास 10 साल का track record भी है और 25 साल का भविश्य का एजंडा भी नरेंद्र मोदी जी ने इस देश की 130 करोड की जंताओं को और विशेश कर युवाओं को आहवान किया है कि 15 अगस्त 2047 को देश की आजादी की जब सताथी मनाई जाएगी उस वक्त ये देश विश्व गुरू के स्थान पर भारत माता बैठी होगी हर क्षेत्र के अंदर हर क्षेत्र के अंदर भारत विश्व में सर्व प्रतम होगा भारत आत्म निर्बर होगा भारत पूर्ण विक्सित राष्ट बनेगा ये लक्स लेकर मोदी जी चले हैं एक और इंडी अलायंस गमडिया गटवंडन और टियारेस जैसी पाटियां अपने बेटे बेटियों को आगे बढ़ाने के लिए प्रयास कर रही है दुसरी और मोदी जी के नेत्रुत में भारतिय जनता पाटी भारत माता को विश्व गुरू के स्थान पर बैठाने के लि मोदी जी ने डेटा का बिल बहुत सस्ता करा है बिल की चिंता मत करिएगा एक सर्ट कम पहनिएगा मगर एक 45 दिन तक मई अन तक सोशल मीडिया में नरेंद्र मोदी जी के एजंडा को और नरेंद्र मोदी जी की नितियों को तेलंगाना के हर युवा के साथ पहुंचाने का काम आपको करना है आज इस सभागार से जाने के बाद हर युवा हर भाई हर बहन इत्ताई करकर जाए चार सो पार तो करना ही है मगर इस चार सो में बारात तेलगू कमल तिलंगाना से भी भीज़ना है मुझे बताओ इस अंकल्प लेकर यहां से जाएंगे अरे यार जोर से बुलो जाएंगे बारात सीट जितने का फैसला करते है जोर से बुल यह करते है मोदी जी को चार सो पार कराओगे मोदी जी को तीसरी बार प्रदानमंत्री बनाएंगे तिलंगाना में बारा से ज्यादा भाजपा सांसत जिताएंगे तो मेरे साथ दोनों हाथ उठाइए, उठाइए दोनों हाथ, विजय के संकल्प की मुट्टी भीचे और प्रसेंट आवाद से बोलिए, बारत मता की जैए, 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 बारत मता की जैए जेंटरिम जेंटरिम